Good morning students. Today I am going to teach you chapter 12 Symmetry Patterns and Solid Shapes. And today's topic is symmetry in letters. हमने अपने प्रीवियस वीडियो में क्या पढ़ा था? Symmetry in shapes. और आज हम क्या पढ़ेंगे इस वीडियो में? Symmetry in letters, मतलब लेटर्स में हम साइमेट्री कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। तो आपको ये सीखने के लिए क्या करना होगा, इस वीडियो को ध्यान से देखना और सुनना होगा। आप जब तक ध्यान से देखेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं, तब तक आपकी समझ में नहीं आएगा और आपको ये भी नहीं पता चलेगा कि इस वीडियो में मैं कौन सा टॉपिक बता रही हूँ आपको। तो आज का हमारा टॉपिक है साइमेट्री इन लेटर्स। मीन्स यहाँ पे मैंने अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है। इन अल्फ़ाबेट को हम इसमें साइमेट्रिक कैसे ड्रॉ करेंगे ये मैं आपको अब बताऊंगी। तो आप सबको क्या करना है, वीडियो को ध्यान से देखना और सुनना है। तो यहाँ पे मैंने ए टू जेड पूरे अल्फ़ाबेट लिखे हैं। तो इसमें हम साइमेट्रिक कैसे करेंगे ये मैं आपको बताती हूँ। साइमेट्री का मतलब तो मैंने आपको बताया था। साइमेट्री का मतलब होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट हो उसे हम मिडिल में से परफेक्ट कट करते हैं और जब उसे फोल्ड करते हैं तो दोनों शेप एक जैसे हो तो उसे हम क्या कहते हैं, साइमेट्री। तो अब पहला हमारा अल्फ़ाबेट क्या है, ए। तो ए में हम देखेंगे कि इसमें साइमेट्री है, कर सकते हैं हम या नहीं कर सकते हैं। तो जो ए है उसे हम वर्टिकली क्या कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, इसमें साइमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे ये कैसे करना है, ऐसे बीचों बीच हम क्या करेंगे, इसमें साइमेट्री ड्रॉ करेंगे। मैंने क्या किया, वर्टिकली इसे क्या किया, इसे हाफ पोर्शन में डिवाइड कर दिया। तो जब हम इसे हाफ पोर्शन में डिवाइड किए, जब हम इसे फोल्ड करेंगे तो दोनों शेप क्या होंगे, परफेक्ट होंगे। तो इसमें क्या है, वन लाइन साइमेट्री है। हम इसे हॉरिजेंटल नहीं कर सकते। हॉरिजेंटल हम करेंगे तो ऊपर और नीचे की शेप क्या आएगी, सेम नहीं आएगी। इसीलिए ये वन लाइन साइमेट्री है। क्या है ये, वन लाइन। इसमें हम वन लाइन ही ड्रॉ कर सकते हैं। हमारा सेकंड अल्फ़ाबेट क्या है, बी। बी में भी हम क्या करेंगे, वर्टिकली कर पाएंगे नहीं। जब हम अगर वर्टिकली करेंगे तो जब हम इसे फोल्ड करेंगे तो दोनों शेप एक जैसे नहीं होंगे। तो इसे हम क्या कर सकते हैं, सिर्फ हॉरिजॉन्टली ही कर सकते हैं, मीन्स ऐसे बीच में।
ऐसे। बी में भी क्या है? वन लाइन सिमेट्री है। सी में भी हम क्या करेंगे? हॉरिजॉन्टली ही करेंगे, वर्टिकली हम नहीं कर सकते, क्योंकि वर्टिकली अगर हम करेंगे तो जब हम फोल्ड करेंगे तो दोनों शेप एक जैसे नहीं होंगे। तो इसमें भी क्या आएगा? यहाँ मिडिल से इसे सिमेट्री ड्रॉ करेंगे। डी में भी हमें सेम यही करना है। इसमें भी क्या है? डी में भी हम वर्टिकली नहीं ड्रॉ कर सकते, क्योंकि अगर हमने वर्टिकली किया तो वो सेम शेप नहीं होगा। इसीलिए क्या हम इसे करेंगे? वन लाइन सिमेट्री, क्या हॉरिजॉन्टली। ई में भी हम क्या करेंगे? हॉरिजॉन्टली ही करेंगे, उसमें भी वर्टिकली नहीं कर सकते। और एफ, एफ में हम न वर्टिकली कर सकते न हॉरिजॉन्टली ही कर सकते। वर्टिकली अगर हमने किया तो जब हम उसे मतलब उसके आमने सामने वाला शेप एक जैसा नहीं होगा। हॉरिजॉन्टली भी अगर हमने किया तो जब हम उसे फोल्ड करेंगे तो ऊपर नीचे की शेप एक जैसी नहीं होगी, इसीलिए एफ में कोई भी लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होगी। जी में भी सेम इसी तरीके से होगा, क्योंकि अगर हम उसे हॉरिजॉन्टली भी करेंगे तो हमारा ऊपर और नीचे वाला शेप एक जैसा नहीं होगा, और अगर हम वर्टिकली भी करेंगे तो भी हमारा शेप एक जैसा नहीं होगा, इसलिए जी में भी कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होगी। अब हम क्या ड्रॉ कर, हम क्या देखेंगे? एच। हम कौन सा अल्फ़ाबेट पे आए? हम एच पे। एच पे हम वर्टिकली भी कर सकते हैं। हम वर्टिकली अगर हम लाइन ड्रॉ करेंगे इसमें तो हम अगर जब फोल्ड करेंगे तो दोनों शेप एक जैसे ही होंगे। तो हम क्या करेंगे, इसमें वर्टिकली भी ड्रॉ करेंगे और हॉरिजॉन्टली भी। अगर हम हॉरिजॉन्टली भी करेंगे तो जब हम फोल्ड करेंगे तो ऊपर और नीचे के शेप एक जैसे ही होगा। तो इसमें कितने लाइन ऑफ सिमेट्री आई है? टू। अब आई, आई में भी हम वर्टिकली ड्रॉ कर सकते हैं और हॉरिजॉन्टली भी कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर और नीचे की शेप एक जैसी है, और जब हम इसे भी ऐसे फोल्ड करेंगे वर्टिकली भी तो भी एक जैसी ही शेप आएगी हमारी। तो हम इसे दोनों तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टली भी और वर्टिकली भी। तो इसमें भी कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री हो गई? टू। जे, जे को हम इसमें लाइन ऑफ सिमेट्री हो सकती है? नहीं, क्योंकि अगर हम इसे हॉरिजॉन्टली भी करेंगे तो हमारा ऊपर और नीचे वाला शेप एक जैसा नहीं है, और वर्टिकली भी करेंगे तो भी हमारा शेप एक जैसा नहीं है, तो जे में भी नहीं। के में भी हम वर्टिकली करेंगे तो नहीं होगा, हॉरिजॉन्टली भी करेंगे तो जब हम फोल्ड करेंगे तो ये दोनों की शेप एक जैसी नहीं होगी।
तो के में भी कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है। एल में भी सेम है, क्योंकि अगर हम एल को भी फोल्ड करेंगे तो ऊपर और नीचे की शेप एक जैसी नहीं है ना आमने, और जब हम उसे फोल्ड करेंगे तो यहाँ की भी शेप एक जैसी नहीं होगी। तो ये भी क्या आएगा इसमें, नो लाइन ऑफ सिमेट्री इसमें भी नहीं बनेगा। अब हम क्या किस पे आए, एम पे। एम में हम वर्टिकली कर सकते हैं बट हॉरिजेंटली नहीं कर सकते, क्योंकि ऊपर और नीचे की शेप एक जैसी नहीं आएगी। तो इसमें कितने लाइन ऑफ सिमेट्री होंगे, वन। तो हम क्या करेंगे, वर्टिकली, इसमें कितनी है, one line of symmetry. N, N में अगर हम वर्टिकली करेंगे तो हमारी शेप एक जैसी नहीं होगी, और वो हॉरिजेंटली भी करेंगे तो हाँ ये अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, इसलिए इसमें भी कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है। ओ, ओ में तो हम हॉरिजेंटली भी वर्टिकली भी कर सकते हैं, इसमें तो हम बहुत सारी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं हम, ऐसे भी कर सकते हैं, इसे ऐसे भी कर सकते हैं। मतलब ओ में हम बहुत सारी लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं। पी, पी में भी हम कोई भी लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं ड्रॉ कर सकते, क्योंकि पी को अगर हमने हॉरिजेंटली भी किया तो ऊपर और नीचे की शेप सेम नहीं आएगी, हम इसे वर्टिकली भी नहीं कर सकते, मीन्स नो, इसमें कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है। क्यू में भी सेम इसी तरीके से होगा, इसे भी अगर हम हॉरिजेंटली करेंगे तो ये ऊपर और नीचे की शेप सेम नहीं आएगी, वर्टिकली भी करेंगे तो भी सेम नहीं आएगी, इसलिए इसमें भी कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है। आर में भी कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होगी, क्योंकि हम इसे वर्टिकली भी करेंगे तो भी अगर इसे फोल्ड करेंगे तो सेम नहीं आएगा शेप, और हॉरिजेंटली भी करेंगे तो ऊपर और नीचे की भी शेप सेम नहीं होगी। एस में भी यही होगा, अगर हम इसे हॉरिजेंटली भी करेंगे तो ये अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, सेम डायरेक्शन में ये फोल्ड नहीं होगा, क्योंकि हम इसे फोल्ड करेंगे तो इसका फेस इस तरफ हो जाएगा, तो और वर्टिकली करेंगे तो भी सेम शेप नहीं होगी, इसीलिए इसमें भी कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है। टी, टी में हम वर्टिकली कर सकते हैं बट हॉरिजेंटली नहीं कर सकते, क्योंकि हॉरिजेंटली हम जब करेंगे तो ऊपर और नीचे की शेप एक जैसी नहीं होगी, तो हम क्या करेंगे इसे वर्टिकली। You में भी हम क्या कर सकते हैं, वर्टिकली ही, उसे हम हॉरिजेंटली नहीं कर सकते, अगर हम हॉरिजेंटली करेंगे तो ऊपर नीचे की शेप एक जैसी नहीं होगी। वी में भी सेम यही होगा, वर्टिकली ही होगा, हॉरिजेंटली नहीं होगा।
डब्लू में भी वर्टिकली ही होगा, हॉरिजॉन्टली नहीं होगा, क्योंकि ऊपर नीचे की शेप एक जैसी नहीं होगी। एक्स एक्स में हम वर्टिकली भी कर सकते हैं और हॉरिजॉन्टली भी कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर नीचे की शेप एक जैसी होगी इनकी। तो इसमें कितने लाइन ऑफ सिमेट्री है? टू। वाई में हम सिर्फ वर्टिकली ही कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टली नहीं कर सकते। और जेड, जेड में हम अगर वर्टिकली करेंगे तो सेम शेप नहीं होगी और हॉरिजॉन्टली भी करेंगे तो ये अपोजिट डायरेक्शन में होगा, इसलिए इसमें भी कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है। तो लाइन ऑफ सिमेट्री अभी आपको समझ में आ गया लेटर्स में भी कि हम उसे हाफ पोर्शन में जब डिवाइड करते हैं तो शेप एक जैसा सेम होना चाहिए। जब हम उसे फोल्ड करें तो तब हम उसमें लाइन ऑफ सिमेट्री ड्रॉ कर सकते हैं। तो जैसे ए में क्या था, one line of symmetry, B में भी वन, सी में भी वन, डी में भी, ई में भी, एफ जी में तो कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है, एच में two line of symmetry, I में two line of symmetry, J में कुछ भी नहीं, के में भी नहीं, एल में भी नहीं, एम में वन, एन में no line of symmetry, O में जिसे हम काउंट नहीं कर सकते, इसमें बहुत सारी लाइन ऑफ सिमेट्री हम ड्रॉ कर सकते हैं। पी में भी no line of symmetry, Q में भी no line of symmetry, R में भी no line of symmetry, S में भी no line of symmetry, T में वन लाइन, यू में वन लाइन, वी में वन लाइन, डब्ल्यू में वन लाइन, एक्स में two line of symmetry, Y में one line of symmetry, Z में नो लाइन ऑफ सिमेट्री। तो इसे ही कहते हैं सिमेट्री लेटर्स में ड्रॉ करना। है ना इजी इसे ड्रॉ करना। आपको बस ये याद रखना है कि जब हम इसे हाफ पोर्शन में डिवाइड करेंगे तो शेप सेम होनी चाहिए जब हम उसे फोल्ड करें तो, उसे ही हम कहते हैं line of symmetry. Thank you and have a nice day.